ओम आत्मा तुम गिरिजामती सहचरा प्राणा शरीरम गृह पूजा ते विषयोग भोग रचना निद्रा समाधि स्थिति संचारा पदयोपदक्षण विधि स्तोत्राणि सर्वागिरौ यत् यत् कर्म करोमि तत् तत् अखिलम शंभो तवाराधनम। नमस्कार, स्वागत है आपका आज की गुड लक में। मैं आचार्य डॉक्टर विक्रमादित्य आपके साथ हूं। नवग्रहों का संबंध हर प्रकृति की हर चीज के साथ है। क्या आप जानते हैं कि आपके जो संबंध हैं, जो रिश्तेदारी में संबंध है, पिता के संबंध है, माता के साथ संबंध है, भाई के साथ संबंध है, पत्नी के साथ संबंध है, यहां भी ग्रहों का ही संबंध चलता है। किसके साथ आपकी ट्यूनिंग सही है, किसके साथ आपके जीवन में कुछ समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, कौन से ग्रह उसका मूल कारण है, किनको ठीक करने से, किन ग्रहों के उपाय कर लेने से आपकी ये समस्या का निदान हो सकता है। जी हाँ, यही समस्त रहस्य आज के कार्यक्रम में हम आपके समक्ष रखेंगे। आपकी जन्मपत्री के बारे में बताएंगे, आपके प्रश्नों का समाधान देंगे, आपकी राशि में क्या कुछ लिखा है आज वो भी बताएंगे और साथ साथ आज के पंचांग की सबसे पहले बात करते हैं और कार्यक्रम आरंभ करते हैं। आज के पंचांग में क्या लिखा है जानते हैं। मां अम्बे करेंगी कल्याण। भाद्रपद का महीना चल रहा है, शुक्ल पक्ष विद्यमान है, नवमी तिथि है, सोमवार का शुभ अवसर है। मूल नक्षत्र आज विद्यमान है, प्रीति नाम का योग बना हुआ है, चंद्रमा जो है वह धनु राशि पर चल रहे हैं। शुभ मुहूर्त का समय नोट कर लीजिए, बारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पचास मिनट तक का समय बड़ा ही शुभ रहेगा। कोई कार्य आरंभ करना है तो इसका लाभ ले सकते हैं। राहु काल जो है सात बज के छियालीस मिनट से लेकर नौ बज के उन्नीस मिनट तक है, तो इसलिए पूरे दिन में इस समय से बचते हुए काम करने का प्रयास करना चाहिए। आज भाद्रपद शुक्ल पक्ष नवमी तिथि है और इस तिथि को कहा जाता है नंदा नवमी। मां दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए सबसे अद्भुत दिन माना जाता है। और जैसे ही कल दुर्गा अष्टमी गई है और विशेष तौर पर दुर्वा अष्टमी भी जिसको कहा जाता है, उसी प्रकार से आज भी उसी नवमी का महत्व है। वैसे तो दुर्गा जी को घास दूर्वा नहीं चढ़ाई जाती, लेकिन नवमी और अष्टमी के दिन भाद्रपद के महीने में विशेष तौर पर अपनी मनोकामना सिद्धि के लिए भगवती का पूजन दूर्वा के द्वारा, दूर्वा अंकुरों के द्वारा करने का शास्त्र में बड़ा सुंदर विधान है। तो उनकी प्रार्थना करते हुए, पूजा करते हुए उस दिन उनको दूर्वा अंकुर चढ़ाने से मनोकामना सिद्धि के अद्भुत योग बन जाते हैं। अब मनोकामना की बात हो गई तो मनोकामना पूर्ति के लिए आज की सिद्ध तिथि में कौन सा खास उपाय करना चाहिए वो भी नोट कर लीजिए। दो प्रकार के सफेद अनाज ले लीजिए, पीस कर उनको आटे का पांच, बेसिकली उनको गूंदने के बाद आटे के पांच पेड़े बना लीजिए। नदी या तालाब के किनारे जाकर उन सबको एक वटवृक्ष के पत्तों पर रखकर उसमें सिंदूर और अथवा रोली से तिलक करने के बाद थोड़ा थोड़ा गाय का कच्चा दूध उन पर अर्पित करते चलें, अपने मनोकामना का स्मरण करते चलें और उसके बाद इन समस्त सामग्री को वहां प्रवाहित कर दें। कहा जाता है आज की शुभ तिथि में इस प्रकार से उनका पूजन करने से, पिंडात्मक तौर पे विभिन्न देवियों का, भगवान भगवान का पूजन करने से अनेक प्रकार की मनोकामना सिद्धि के योग बनते हैं। आज की शुभ तिथि में आज का ग्रह नक्षत्र क्या कह रहा है आपकी राशि के अनुसार से, कौन सी राशि वालों के लिए समय अनुकूल है, कौन सी राशि वालों के लिए कुछ खास उपाय करने की जरूरत है, क्या रंग आपके लिए शुभ रहेगा, हम बात कर लेते हैं सबसे पहले मेष राशि वालों की। मां अम्बे करेंगी कल्याण। मेष राशि वालों, आज ऐसा योग बनता है आपकी राशि में किसी विशिष्ट व्यक्ति का साथ आपको मिल सकता है और उनका साथ आपके जीवन में, आपके शरीर में, आपके मनोमस्तिष्क में नई ऊर्जा का संचार कर देगा।
एक बड़ी अच्छी बात और भी है कि आपको तोहफा मिलने के योग दिखाई देते हैं। यात्रा के लिए दिन अच्छा रहेगा, मनोरंजक व्यक्ति से मुलाकात होगी और लोगों से मिलजुल जुलना अच्छा बढ़ेगा। आपकी तिथि में आपका शुभ अंक जो है आपके लिए लकी नंबर रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा नारंगी। उपाय क्या करना चाहिए? उपाय भी बड़ा आसान है। देखिए, गाय को रोटी और गुड़ खिला दीजिए, माँ का आशीर्वाद मिलेगा, कल्याण के योग बनेंगे। माँ अम्बे करेंगे कल्याण। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन क्या कुछ कह रहा है, ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से जान लीजिए। पॉजिटिव विचारों, सृजनात्मक विचारों का सहारा लेने का आपको प्रयास करना चाहिए। दोस्तों का साथ आपको नया कार्यक्रम बनाने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है कि दोस्तों के साथ अच्छा समय बीतेगा। वैवाहिक जीवन में कुछ राहत का एहसास भी होता दिखाई दे रहा है। जरूरत से ज्यादा आलस, जी हाँ, लेजीनेस जो है ना, वो आपकी ऊर्जा को खत्म कर सकता है, इसलिए जागिए, उठिए, जाली, खुद को सक्रिय करने का प्रयास कीजिए। दिन बहुत अच्छा है। पांच नंबर, जो पांच उंगलियां दिखाई दे रही है, पांच नंबर आपके लिए शुभ है। हरा रंग आपको लाभ देगा। और शिव को दूर्वा आज की शुभ तिथि में अर्पित करें। दूर्वा नौमी है आज, तो करें, कल्याण का योग बनेगा। माँ अम्बे करेंगे कल्याण। राशि के अनुसार तो बात कर ही रहे हैं। मैं आचार्य डॉक्टर विक्रमादित्य आपके साथ विद्यमान हूं। इस वक्त व्हाट्सएप के माध्यम से एक प्रश्न सुबह सुबह हमारे कार्यक्रम में आ गया है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। बिजनौर से प्रभात नागर जी का एक प्रश्न आया है। उन्होंने लिखा है कि जिन व्यक्ति का हाथ में विभिन्न पर्व होते हैं और वो पर्वत में विशेष तौर पर चंद्र पर्वत से शुरू होकर भाग्य रेखा शनि के पर्वत पर पहुंच जाए तो उसका जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है, जानना चाहते हैं। देखिए, बड़ा सुंदर प्रश्न किया है आपने। किसी जातक की हथेली से जो चंद्र रेखा यहाँ पर पर्वत है, इससे निकलकर भाग्य रेखा यदि खासतौर पर शनि के पर्वत तक पहुंच जाए तो कहा जाता है कि ऐसा व्यक्ति जीवन में विदेश जाने का योग बनता है, क्योंकि चंद्रमा से कुछ भी निकलने वाला जो लाइन है वो विदेश, दो से अब जहां जन्म हुआ है वहां से दूर जाकर भाग्योदय होने के योग बनेंगे। ऐसा जातक बीस से पच्चीस वर्ष की आयु में भरपूर तरक्की करने के योग बन सकते हैं। मामले करेंगे कल्याण। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा है जान लीजिए। आज खर्चों पर काबू रखने का आपको प्रयास करना चाहिए और जरूरत से ज्यादा व्यय करने से बचना चाहिए। दिवा स्वप्न में रहेंगे तो अपना नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए जागिए। आज जीवन साथी के साथ खुशियों को बटोरने का प्रयास करें। पॉजिटिव विचारों को अपनाएंगे तो लाभ के योग बनेंगे और साथ साथ कोई कानूनी मामला चल रहा है तो वो आपके पक्ष में जा सकता है। शुभ अंक आपके लिए दो है, शुभ रंग आपके लिए सफेद है। भगवान शिव को कनेर के पुष्प अर्पित करें, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। मामले करेंगे कल्याण। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन ग्रहों के नक्षत्रों के हिसाब से दिखाई देता है कि आपका व्यक्तित्व जो है वो लोगों को आकर्षित कर सकता है। घूमने फिरने के लिए आज योग बनता दिखाई दे रहा है, इस पे थोड़ा धन खर्च हो सकता है। किसी समारोह में भी शामिल होने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। लोकप्रियता बढ़ने के योग दिखाई दे रहे हैं। संतान की सेहत को लेकर थोड़ी चिंताएं बढ़ सकती है, सावधान रहिएगा उस क्षेत्र में। शुभ अंक आपके लिए रहेगा नौ, शुभ रंग आपके लिए रहेगा लाल। ओम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करें, ईश्वर का आशीर्वाद आपको मिलेगा। मां अम्बे करेंगी कल्याण। आज कार्यक्रम के आरंभ में हमने आपको बताया था कि नवग्रहों का संबंध इस पराप्रकृति के साथ सब कुछ बड़े विशद रूप से है।
ग्रहों का अनुकूल जो रिलेशन है वो विशेष तौर पे आपके संबंधों के साथ भी है। सबसे पहले हम सूर्य के बारे में बात करते हैं। सूर्य का संबंध पिता के साथ, पिता कारक कहा जाता है, ताऊ का कारक, पूर्वजों का कारक माना जाता है। सूर्यदेव की जीवन में कृपा प्राप्त करने के निमित्त हमें पिता का विशेष तौर पर सम्मान करने का प्रयास करना चाहिए। यदि पिता का सम्मान नहीं करेंगे तो वह व्यक्ति जीवन में कोशिश करनी चाहिए कि जीवन में उन्नति होने के योग नहीं बनेंगे। यदि पिता नहीं है तो पिता तुल्य किसी व्यक्ति की, गुरु की भी सेवा कर सकते हैं, उनसे भी आशीर्वाद प्राप्त करने के योग बनेंगे। यदि चंद्र ग्रह की बात करें तो चंद्र ग्रह का संबंध माता के साथ होता है और जिनका चंद्रमा बहुत प्रबल करना चाहते हैं, मनोमस्तिष्क पसंद करना चाहते हैं, तो ऐसे को खासतौर पर अपनी माँ की सेवा ज्यादा से ज्यादा करने का प्रयास करना चाहिए। जैसे एक बात करें कि चंद्रमा ज्यादातर कुंडली में जहां योग बना रहा है, किसी व्यक्ति का द्वितीय भाव में चंद्रमा बैठा है, किसी भी राशि का होगा, तो समझ लीजिए माँ उनके लिए बहुत लकी रहने वाली है। और माँ यदि नित्य प्रति ऐसे जातक को खीर बना के खिलाएं, आशीर्वाद दें, तो कहा जाता है कि वो व्यक्ति जीवन में बहुत आगे बढ़ता है। वहीं मंगल ग्रह के संबंध की बात करें तो मंगल का संबंध मित्र से, भाई से होता है और कहा जाता है कि मंगल ग्रह को प्रबल करने के लिए भाई की विशेष तौर पर सेवा करने का प्रयास करना चाहिए। यदि ये ग्रह परेशान कर रहा है तो आपको अपने बड़े भाई की सेवा करने का जो सौभाग्य प्राप्त हो उसको यथाउचित भाव से करने का प्रयास करें। जितने आपके संबंध उनसे खराब होंगे उतना मंगल आपका प्रभाव निष्क्रिय करता चला जाएगा। यदि बुध का संबंध जानना चाहते हैं तो बुध का संबंध होता है किनसे? रिश्तों में बहन से, बुआ से, बेटी से, साली से, और ये सब ननिहाल पक्ष के जितने भी लोग हैं उन सब संबंध होता है। और बुध को शुद्ध करने के लिए समझ लीजिए, बुध ग्रह मामा, बहन इत्यादि विशेष तौर पर संबंध कारक माना जाता है। और यदि आपके संबंध में रिश्तेदार नहीं है तो समझ लीजिए बुध आपका सोया हुआ है कुंडली के अंदर। तो सबसे पहले एक बात मान लीजिए कि बुध को प्रशस्त करना चाहते हैं, बुध किसका स्वामी है? मैनेजमेंट का, व्यवसाय का। और इन सब चीजों को यदि शुद्ध करना चाहते हैं, अपनी मैनेजिंग कैपेसिटी बढ़ाना चाहते हैं, तो इन सब व्यक्तियों के साथ अपने संबंधों को सुधारने का प्रयास कीजिए। जितने ये प्रसन्न रहेंगे उतना ही आपके जीवन में इन क्षेत्रों में तरक्की प्राप्त होगी। वहीं बृहस्पति ग्रह की बात करें तो पिता, दादा, गुरु, स्त्री इत्यादि से विशेष तौर पर संबंध रखता है। वहीं स्त्री की कुंडली में यदि बात करें तो ये पति के प्रतिनिधित्व का ग्रह भी माना जाता है। तो बृहस्पति ग्रह को अनुकूल करने के लिए गुरुजन की सेवा अवश्य करने का प्रयास करना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति बृहस्पति आपको उनका प्रशस्त नहीं है तो सबसे पहले क्या करें, गुरु दीक्षा लेकर उनका आशीर्वाद लेंगे तो देखिएगा नित्यपति संत महात्माओं को नमन करें, आपका बृहस्पति क्या सात्विक बुद्धि का मालिक है, धर्म का मालिक है, भाग्य का मालिक है, तो ये भी प्रशस्त हो जाएगा। वहीं शुक्र ग्रह का संबंध स्त्री से और पत्नी से माना जाता है। तो शुक्र ग्रह को अनुकूल कराने के लिए सबसे पहला यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, स्त्री का सम्मान, नारी का सम्मान विशेष तौर पर करने का प्रयास करें। जितना आपका जीवन, आपकी जीवन साथी पर आपसे प्रसन्न है, सोचिए उतना शुक्र प्रबल होगा और उतना जीवन में आपके उत्थान के योग बनेंगे। वहीं शनि का संबंध माना जाता है काका से, मामा से, सेवक से और आपके अनुचरों से, साथ में काम करने वाले जो लोग होते हैं। तो समझ लीजिए आपके श्रमिक, आपके साथ काम करने वाले जितने परेशान हैं आपसे, या आप उनका सम्मान नहीं करते हैं, उनके साथ कुछ गाली गलौज करते हैं, तो समझ लीजिए शनि आपके अनुकूल जिंदगी में हो ही नहीं सकते।
सबसे पहले गरीब, परित्यक्त, अपंग व्यक्तियों, दिव्यांग व्यक्तियों की सेवा करने का आपको प्रयास करना चाहिए। शनि आपके अपने आप अनुकूल होंगे, आपके जीवन में कल्याण के योग बनेंगे। वहीं राहु ग्रह की बात करें तो साला और ससुर से साथ संबंध रखता है, तो विशेष तौर पर देखिए समस्त ग्रह कहीं ना कहीं किसी से संबंध रख रहे हैं, तो इस सब संबंध में हमें शांति के साथ उपाय करने का प्रयास करना चाहिए। राहु और केतु की शांति के लिए कहा जाता है गाय बैल को चारा खिलाएं, श्वान को रोटी डालें, कुत्ते को रोटी डालें, पक्षी को विशेष तौर पर दाना डालें। ये छोटे छोटे उपाय हैं, कल्याण के योग बनाएंगे। वहीं केतु के संबंध में यदि बात करना चाहें तो संतान से, बच्चों से, पुत्र से, ये सब संबंध रखते हैं ये ग्रह। और यदि नाना का प्रतिनिधित्व भी कई बार माना जाता है, तो यदि केतु की ग्रह शांति करना चाहते हैं तो विशेष तौर पे सुबह जल्दी उठे सूर्योदय से पहले और श्वान को दूध, श्वान की सेवा करने का प्रयास करें। और यदि आप कुत्ते को कोई डंडी मार रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं, तो समझ लीजिए केतु आपका बुरा हो रहा है। इस बात का ध्यान रखते हुए आपको काम करना चाहिए। मामे करेंगे कल्याण। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा है जान लीजिए। कोई अच्छी खबर आपको सुनने को मिल सकती है। खर्चे पे काबू रखने का आपको प्रयास करना चाहिए, नहीं तो खर्चे आपको बहुत परेशान कर सकते हैं। आज परिवार में खासतौर इस बात ध्यान रखें, वहां जो जरूरत पड़ रही है उन चीजों को थोड़ा सा प्रायोरिटीज देने का प्रयास करें। मित्रों की मदद से आपकी रास्ते बन सकते हैं, मित्र आपसे मदद भी मांग सकते हैं। बदलाव के योग बनते दिखाई दे रहे हैं आपकी राशि में। छह नंबर आपके लिए शुभ रहेगा। गुलाबी रंग आपको लाभ देगा। मां भगवती दुर्गा की उपासना करें आज के दिन, उनमें दूर्वा अंकुर समर्पित करें, आशीर्वाद मिलेगा। मां करेंगे कल्याण। कन्या राशि वालों के लिए ग्रह योग दिखाते हैं कि आज स्वास्थ्य पर ध्यान देने की जरूरत दिखाई देती है और विवादित मुद्दों पर बहस पर जो इत्यादि होने के जो योग हैं उनसे आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। और प्रतिस्पर्धा का सामना आपको करना पड़ सकता है। सहकर्मी भी थोड़ा सा नुकसान पहुंचाने के लिए कुछ कोशिश करते दिखाई दे रहे हैं। सुबह से सावधान रहते हुए काम करने का प्रयास करें। लेन देन में पूरी तरह से पारदर्शिता और बहुत अच्छे से स्कैनिंग करने का आपको प्रयास करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए दिखाई दे रहा है तीन और शुभ रंग आपके लिए दिखाई देता है केसरिया। महालक्ष्मी की पूजा करें, उन्हें एक नारियल समर्पित करें, मां का आशीर्वाद मिलेगा, धन की वर्षा होगी। मां में करेंगे कल्याण। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा है जान लीजिए। ग्रह दिखाते हैं कि मित्रों के साथ समस्याओं को साझा करके आप लाभ ले सकते हैं। सुकून का माहौल में महसूस आपको प्राप्त हो सकता है, यानी आपको आज का समय जो है शांति प्रदान करता दिखाई दे रहा है। जरूरत से ज्यादा खर्चे होने के योग दिखाई देते हैं, उससे आपको सावधानी के साथ बचना चाहिए। सामाजिक उत्सवों में भाग लेने के लिए सहभागिता का मौका आपको प्राप्त हो सकता है, उससे आपकी पब्लिसिटी होगी और लोगों से संपर्क बढ़ेगा। अपने पुराने अनुभव से कुछ सीखने का प्रयास करें। देखिए पुराने जो आपने एक्सपीरियंस लिया है उसके अनुसार काम करें, देखिए आपको लाभ प्राप्त होगा। शुभ अंक आपके लिए सात है, शुभ रंग आपके लिए क्रीम है। जरूरतमंद लोगों में खासतौर पर कोई गरीब व्यक्ति दिखाई दे रहा है, जो रोगी है, उसकी दवाइयों का व्यवस्था कर दीजिए। इससे सुंदर उपाय क्या हो सकता है। मामे करेंगे कल्याण। वृश्चिक राशि वालों के लिए ग्रह नक्षत्र क्या है जान लीजिए। रिश्तों में तनाव दूर करने के लिए आज का समय अच्छा दिखाई देता है। हालात ठीक करने के लिए जिम्मेदारी आपके कंधों पर है। पॉजिटिव वे से काम करें, पॉजिटिव पहल करिए, देखिए बहुत जल्दी से समय आपके अनुकूल आप कर सकते हैं। किसी के बहकावे में आकर कोई गलत फैसला भी ले सकते हैं, मत लीजिएगा। शांति के साथ समझ के काम करने का प्रयास करें। मित्रों के बीच में कुछ मतभेद उत्पन्न होता दिखाई दे रहा है, आपको शांति के साथ समय को समझते हुए काम करने का प्रयास करें। शुभ अंक आपके लिए है चार और शुभ रंग आपके लिए है भूरा।
सफेद चंदन का तिलक करिए, ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा, कल्याण के योग बनेंगे। माँ अम्बे करेंगी कल्याण। हम बात कर लेते हैं स्वप्न विज्ञान के बारे में, और स्वप्न विज्ञान के संबंध में एक प्रश्न जो आया है बोकारो से आया है और वो व्हाट्सएप के माध्यम से आया है। ललित जी लिखते हैं बोकारो से आ, कि उन्होंने सपने में एक बड़ा सा लाल पत्थर को देखा है। एक लाल का पत्थर बड़ा सा है, जानना चाहते संकेत क्या है? देखिए, सपने में लाल पत्थर का दिखना शुभ संकेत तो नहीं माना जाता। इससे क्या प्रकट होता है? उग्रता प्रकट होती है, संवेदनहीनता प्रकट होती है। आपका दिल थोड़ा कठोर रह सकता है और कठोरता के कारण से छोटी छोटी बातों पर आप थोड़े से एग्रेसिव हो सकते हैं। भावनाओं को चोट पहुंचाने के लिए आप बिना सोचे समझे काम ना कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखें। कहीं भावनाएं किसी के हाथ हो जाए और फिर आपके मनोमस्तिष्क पे कोई दिक्कत हो। शांति के साथ काम करने का प्रयास करें। व्यवहार के कारण अपने व्यवहार को खासतौर पर स्कैन करके काम करने का प्रयास करें। इसलिए अपने व्यवहार में परिवर्तन लाने का यदि प्रयास करेंगे तो ये सपना जो है इस संबंध में परेशानी खड़ी करने के योग दे रहा है। थोड़ा सा बदलाव करने का प्रयास करें। एक उपाय बता रहे हैं, हनुमान जी के मंदिर में जाकर उन्हें चोला कर दीजिए, चूरमे का भोग लगा दीजिए, ईश्वर का आशीर्वाद आपको मिलेगा। माँ अम्बे करेंगी कल्याण। धनु राशि वालों के लिए समय कुछ सकारात्मक बदलाव करने की तरफ दिखाता दिखाई दे रहा है। समय आज लोगों से जुड़ने से बचें जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं। परिवार के साथ बाहर घूमने का प्रोग्राम बन सकता है। थोड़े खर्चे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं, बजट का ख्याल रखते हुए काम करें। मित्रों का व्यवहार आपको थोड़ा आश्चर्य में डाल सकता है, ऐसे योग बन रहे हैं। आज जो चीज एक्सपेक्ट नहीं करी थी वो भी आपके साथ घट सकती है। शुभ अंक आपके लिए आठ है, शुभ रंग आपके लिए रहेगा नीला। भगवान शिव का देखिए सोमवार है, अभिषेक करना सबसे शुद्ध है। अभिषेक कीजिए दूध से, भगवान का कल्याण होगा, आशीर्वाद मिलेगा माँ का। माँ में करेंगी कल्याण। अब हम बात करेंगे मकर राशि वालों के लिए ग्रह क्या दिखाते हैं। मानसिक तौर पर आज मजबूती हासिल करने के लिए शांति का आश्रय आपको लेने चाहिए, यानी शांति से काम करने का प्रयास करें। दूसरों को प्रभावित करने के लिए जरूरत से ज्यादा धन खर्च ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो बेकार जाएगा वो। आज घर में तालमेल बिठाकर काम करने का प्रयास करें तो सब कुछ बढ़िया हो सकता है। किसी आगंतुक के मिलने की संभावना दिखाई देती है। शुभ अंक आपके लिए ज्योतिषी गणनाओं के अनुसार से रहेगा दो और शुभ रंग सफेद। तिल का दान कीजिए, आज की शुभ तिथि में कल्याण के योग बनेंगे। मामले करेंगे कल्याण। हम बात कर लेते हैं एक और व्हाट्सएप मैसेज की जो हमारे पास आया है स्वास्थ्य के संबंध में। नितिन यादव जी का एक प्रश्न है। उन्होंने लिखा है कि उनको मानस रोग बड़े पीड़ित कर रहे हैं, असाध्य रोग हो गए हैं, एंजाइटी बढ़ी रहती है और बहुत कुछ इलाज कराने के बाद भी लाभ नहीं मिल रहा है। देखिए, आपको योग अपनाना पड़ेगा। योग अपनाइए, योग भगाए रोग। और आजकल तो भारत में बहुत बढ़िया तरीके से पूरे विश्व में हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री ने योग को पहुंचाने का काम कर दिया है। जो लोग पहले केवल बाहर देखते थे योग कर रहे हैं लोग, आज स्वयं भी योग करके लाभ ले रहे हैं। देखिए, ये आपको एक आसन बता रहा हूं, मानसिक तौर पर जो भी लोग परेशान चल रहे हैं, जिनको एंजाइटी बहुत रहती है, शव आसन हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी स्वयं आपको करके दिखा रहे हैं। ये शव आसन जितना आसान दिखाई देता है उतना आसान है नहीं।
शव के समान अपने आप को बनाना, श्वास की प्रगति को खासतौर पर जो गति है उसको स्थिर करना, धीरे धीरे लंबा गहरा सांस लें, लंबा गहरा सांस छोड़ें, शव के समान लेट जाएं, दोनों पैरों में करीब करीब एक फुट का डिस्टेंस, वी शेप में खुले हुए पैर, दोनों हथेलियां आकाश की तरफ, लंबा गहरा सांस लें, केवल श्वास पर दृष्टि देखते हुए। देखिए तनाव, डिप्रेशन को दूर करने के लिए ये जो शव क्रिया है, शवासन के साथ साथ शव क्रिया भी की जाती है, आपकी एंजाइटी को बहुत बढ़िया तरीके से घटा सकता है। अपने आप को शरीर के साथ जोड़ने का प्रयास करें और कोशिश करें इसके साथ थोड़ा ध्यान भी कर लें। मामले करेंगे कल्याण। कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा है जान लीजिए। आज निवेश करना आपके लिए थोड़ा नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए हम सावधान आपको पहले कर रहे हैं। जीवन के प्रति थोड़ा सा नजरिया बदलने का प्रयास आपको करना चाहिए और स्वभाव में दिखावे की प्रवृत्तियां ज्यादा रहती दिखाई दे रही है। बेवजह खर्चे से आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, इसलिए पहले से सावधान हो जाएं। अहम को लेकर टकराव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी का सहयोग आपको प्राप्त होगा तो उनका सहयोग लेते हुए आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। शुभ अंक पांच है, शुभ रंग हरा है। पक्षियों को थोड़े चावल और मूंग की दाल मिला के डाल दीजिए, देखिए कल्याण के योग बनेंगे। मामले करेंगे कल्याण। मीन राशि वालों के लिए ग्रह नक्षत्र का, का योग जो है जान लीजिए। आज किसी खास इंसान से आपका गहरा संबंध बन सकता है और कोई खास इंसान पर आपका गहरा प्रभाव भी पड़ता दिखाई दे रहा है। आज दूसरों को प्रभावित करने के लिए जरूरत से ज्यादा खर्चा ना करें, इस बात का ध्यान रखें। और एक बात और, गाड़ी वाहन इत्यादि चलाते हुए सावधानी बरतने का प्रयास करें। कुछ ऐसे विचार मन में आ सकते हैं जो वाकई जबरदस्त हों, बहुत सोच समझ के उन पर काम करने का प्रयास करें। पॉजिटिव विचार, सृजनात्मक विचार यानी क्रिएटिव विचार आते दिखाई दे रहे हैं, उनका सहारा लीजिए। शुभ अंक आपके लिए तीन है, शुभ रंग आपके लिए केसरिया रहेगा। और भगवान शिव की उपासना करें, शिव के समक्ष एक घी के दीपक को प्रज्वलित करें, आशीर्वाद मिलेगा। मामे करेंगे कल्याण। हेल्दी टिप की बात कर लेते हैं। हेल्दी टिप में आज हम बात करने जा रहे हैं दूर्वा घास के बारे में। क्या आपको पता है कि पूरे विश्व में जो शक्ति का जो पैमाना है, नापने का तरीका, वो क्या होती है? Horse power. और घोड़ा खाता क्या है? घास खाता है। घास इतनी शक्तिशाली है, हमारे यहाँ तो ऋषि दुर्वासा विशेष तौर पे घास के साथ ही दूर्वा का ही सेवन करके इतने यानी प्रतापी बने। इसके साथ साथ गणेश जी पे तो विशेष तौर पे दूर्वा चढ़ाने की व्यवस्था होती है। कोई भी पूजा गणेश जी के बिना दूर्वा के द्वारा पूरी नहीं होती, इसलिए वो चढ़ाए बिना। तो इसलिए इस बात को समझें, दूर्वा के अंदर इतनी शक्ति है कि उसके द्वारा पेट के कब्ज को ठीक कर सकते हैं, गठिया को ठीक कर सकते हैं। दूर्वा के काढ़े को बनाकर उसको नित्य प्रति सेवन करने से दमे जैसे रोग को भी ठीक कर सकते हैं। जिन लोगों को एनीमिक है, मधुमेह की बीमारी है, यदि नित्य प्रति थोड़ी बहुत रूप में दूर्वा का सेवन करना शुरू करें तो कहा जाता है एनीमिया भी ठीक करने के लिए बहुत अद्भुत शक्ति संपन्न रखते हैं, डायबिटीज को ठीक करने के लिए। खुजली होने पर कहा जाता है कि मक्खन में थोड़ी सी दूर्वा मिलाकर उसको यदि घास को पेस्ट बनाकर घास का पेस्ट मक्खन के साथ लगाएंगे स्किन पे, बहुत लाभ प्राप्त होगा। आयुर्वेदिक ग्रंथों में तो बांझपन तक को ठीक करने के लिए दूर्वा के लाभ बड़े अद्भुत रूप से लिखे गए हैं, तो इसको आप सेवन कर सकते हैं। घास वैसे ही ऐसे नहीं है, जंगली घास नहीं है, दूर्वा अद्भुत है। दूर्वा देसी घास जो है उसे दूर्वा बोला जाता है, उसको आप लाभ लीजिए, आपके जीवन में लाभ प्राप्त होगा। मां अम्बे करेंगी कल्याण। अब समय आपसे विदा लेने का, कल फिर उपस्थित होंगे आपके समक्ष इसी समय पर इसी चैनल पर। तब तक के लिए नमस्कार। ओम गिरिजायै च विद्महे शिवप्रियायै च धीमहि तन्नो दुर्गा प्रचोदयात्।